यूट्यूब का एक नया अपडेट आया है जिसमें आप एक से ज़्यादा Thumbnail लगाकर उसको टेस्ट कर सकते हैं, बट ये किसी को पता ही नहीं है, ठीक है। तो आज के इस पर्टिकुलर लेक्चर में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि कैसे आप इस अपडेट को यूज कर सकते हैं। एक साथ तीन तीन Thumbnail लगा के आप अपने thumbnails को चेक कर सकते हैं कि कौन सा ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है और उसके हिसाब से आप अपने वीडियो को रैंक करवा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ ला सकते हैं। तो चलिए चलते हैं सीधा अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं इन सारी चीज़ों को। और हाँ, अगर आपको हमारी वीडियो आखिर में पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो आ गए हैं हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे हम सबसे पहले चलते हैं और यहाँ पे हम देखते हैं यूट्यूब को ओपन करते हैं। यूट्यूब को मैंने ओपन कर लिया यहाँ से, ठीक है। ये आपका यूट्यूब है। यहाँ से हम चलते हैं हमारे यूट्यूब के स्टूडियो पर, क्योंकि हमें हमारा जो वीडियो है वहीं से ही अपलोड करना है। तो ये मेरा डैशबोर्ड है यूट्यूब का। यहाँ से हमको क्या करना है, हमें एक वीडियो ऐड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ क्लिक करते हैं और करते हैं अपलोड। तो यहाँ हम गए, हमने यहाँ सेलेक्ट फाइल पे क्लिक किया और हम कोई भी एक वीडियो यहाँ से पिक कर लेते हैं। सपोज हम यहाँ चलते हैं हमारा डी ड्राइव में, हम एक वीडियो देख लेते हैं पहले। अ, अ, ओके, हमने यहाँ देखा, ये हमारा वीडियो पड़ा है, हमने यहाँ पिक कर लिया। ओके, तो ये हमारा वीडियो क्या हो रहा है, अब अपलोड हो रहा है। तो नाउ हमारा वीडियो जो है वो अपलोड हो गया है, ठीक है। तो आपने देखा कि मैंने कैसे अपना वीडियो जो है अपलोड कर दिया है। अब वीडियो को अपलोड करने के बाद हमें इसमें Thumbnail लगाना है, वो अपडेट हमें यूज करना है जो यूट्यूब के तरफ से हमको मिला हुआ है, ठीक है। तो चलो देखते हैं कि वो अब कैसे पॉसिबल होगा। तो यहाँ पे जैसे हमने इसको अपलोड किया है, इसके बाद हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे इसको और यहाँ पे अपने इस सेक्शन में आएंगे जहां से हम Thumbnail अपलोड करते हैं। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे अपलोड फाइल का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, ऑटो जनरेटेड का ऑप्शन आ रहा है और टेस्ट एंड कंपेयर। तो अभी जो नया अपडेट आया है टेस्ट एंड कंपेयर का, इसके साथ साथ ऑटो जनरेटेड का भी आया है। बट मैं आपको जो बताने वाला हूँ टेस्ट एंड कंपेयर के ऊपर, इस पे क्लिक करके आप एक साथ तीन तीन Thumbnail क्या कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आप अपने thumbnails जो हैं वो अपडेट करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मैं अपने सिस्टम में जाता हूं और जो भी मेरे पास thumbnails पड़े होंगे मैं उनको एक बार ऐड करके आपको दिखाता हूं कैसे तीन thumbnails मैं ऐड कर सकता हूं। ये मैंने एक ऐड किया, नाउ मैं सेकंड वाले पे क्लिक करता हूं और फिर मैं एक नया Thumbnail ऐड करता हूं और ये मेरा नया Thumbnail भी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ऐड हो रहा है। फिर एक और हम Thumbnail क्या करते हैं इसमें ऐड करते हैं। तो चलो एक और Thumbnail मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ और ये मेरा तीसरा Thumbnail भी क्या हो गया, ऐड हो गया।
तो आपने देखा कि किस तरीके से मैंने तीन तीन Thumbnail एक ही अपने वीडियो के लिए अपलोड कर दिया। यही था वो नया अपडेट। अब सिंपली मुझे क्या करना है, बस मुझे क्लिक करना है और क्लिक करते ही मेरा ये वीडियो है मार्केट में चला जाएगा और लोगों को अलग-अलग Thumbnail के ऊपर मेरा ये वीडियो दिखने वाला है। तो चलिए हम इसके अगला स्टेप को भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने तीनों लगा दिया, मैंने डन पे क्लिक किया। जैसे मैंने डन पे क्लिक किया, यू कैन सी कि मेरे तीनों thumbnails एक ही के ऊपर दिखाई दे रहे हैं। तो आपको तीनों यहाँ पे क्या हो रहा है, दिखाई दे रहा है। अब यही उनको क्या करेगा, टेस्ट करेगा और मार्केट में अच्छे से दिखाएगा, ठीक है। तो बस अब मुझे कुछ नहीं करना है, बाकी स्टेप्स आपको पता ही है कि किस तरीके से हम बाकी चीजें सेट करते हैं। तो आपने देखा किस तरीके से ये नया अपडेट आपके लिए एक फायदेमंद अपडेट होने वाला है। आपको एक साथ तीन तीन Thumbnail अपलोड करना है, जो थीम आपका Thumbnail अच्छा परफॉर्म करेगा वही मार्केट में लोगों को दिखेगा। तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और हमारे चैनल को मार्केट में लोगों के साथ शेयर जरूर करिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में, ठीक है। जय हिंद, बाय बाय।